डियर सब्सक्राइबर, तो कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड, आज हम बात करने वाले friend Purnia university PG second semester और फोर्थ सेमेस्टर का आप लोग एग्जाम फॉर्म कैसे फिलअप करेंगे। तो जितने फ्रेंड कैंडिडेट हैं, फाइनली आप सभी का लिंक एक्टिव यहाँ पे हो चुका है। किस तरह से आप लोग जो कि फॉर्म फिलअप करेंगे, पेमेंट करेंगे, और भी फ्रेंड कुछ अपडेट है जो मैं वीडियो के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूँ कि पूर्णिया यूनिवर्सिटी से क्या क्या कुछ अपडेट निकल के आए नोटिफिकेशन को लेकर के, जैसे मेरिट लिस्ट कब आएगा, जिसका फ्रेंड प्रैक्टिकल छूट गया तो वो लोग कब से प्रैक्टिकल एग्जाम देंगे। तो ये सभी चीज़ को मैं वीडियो को लास्ट में कवर करूंगा, तो आप वीडियो को फ्रेंड पूरा जरूर देखेंगे। चैनल पे फ्रेंड नए तो जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे और अपने दोस्तों के साथ भी फ्रेंड शेयर करेंगे, क्योंकि मैं अपने चैनल पर हर दिन एजुकेशन से रिलेटेड वीडियो को अपलोड करता रहता हूं। तो इसलिए फ्रेंड प्लीज चैनल को जरूर शेयर करें और सब्सक्राइब करेंगे ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो सबसे पहले फ्रेंड आपको पूर्णिया यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। जितने friend candidate form fill up करना चाहते हैं PG second semester fourth semester का, पूर्णिया यूनिवर्सिटी का ऑफिशियल वेबसाइट पर फ्रेंड आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं इस तरह से आपको इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। सबसे पहले नोटिफिकेशन देख सकते हैं आप यहाँ पे पूर्णिया विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग में PG second semester and fourth semester online परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि पच्चीस छह चौबीस से लेकर के अट्ठाईस छह चौबीस तक निर्धारित किया गया। यहाँ पे फ्रेंड आप देख सकते हैं जो कि पच्चीस छह से लेकर के पच्चीस जून से लेकर के आपका अट्ठाईस जून तक आपका जो है कि फॉर्म फिलअप का लिंक एक्टिव रहेगा। हालांकि फ्रेंड ये जो कि डेट आपका जो है कि एक्सटेंड कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं, आपका डेट आगे बढ़ेगा, इसमें कोई शक नहीं है, ठीक है, क्योंकि आपका यहाँ पे तीन दिन के अंदर तो क्लियर होने वाला है नहीं। आप सभी को पता है पूर्णिया यूनिवर्सिटी का कोई भी काम ऐसे भी तीन दिन में क्लियर होता नहीं, दो दिन में क्लियर होता नहीं। तो ये फ्रेंड यहाँ पे नोटिफिकेशन देख सकते हैं। और अगर आपने WhatsApp Channel पे फॉलो नहीं किया तो फ्रेंड वहां पे भी फॉलो कर लेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ताकि ये सब मैसेज का अपडेट जो है कि आपको टाइम पे मिलते रहे। तो ठीक है, तो आपको सबसे पहले फॉर्म फिलअप करने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ पे आपको एग्जाम रिजल्ट वाले ऑप्शन पे एग्जामिनेशन फॉर्म पे क्लिक कर देना है। एग्जामिनेशन फॉर्म पे फ्रेंड आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरह से इंटरफेस देखने के लिए मिलता है। इसको क्लोज कर देंगे। यहाँ पे फ्रेंड आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करना होता है। जो भी फ्रेंड आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है यहाँ पे टाइप करेंगे। उसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो यहाँ पे टाइप करेंगे और जो कॉलेज है फ्रेंड वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जो भी मान लीजिए कॉलेज है, इस तरह से आप कॉलेज को सेलेक्ट कर लेते हैं, कैप्चा को टाइप करेंगे। लेकिन फ्रेंड लॉगिन करने से पहले एक चीज का आपको हमें हमेशा ध्यान रखना है, खास करके पूर्णिया यूनिवर्सिटी के लिए। आप जब भी फर्स्ट टाइम लॉगिन करेंगे, कोई भी चाहे आपको फॉर्म फिलअप करना है या कुछ भी करना है, एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, तो यहाँ पे फॉरगेट your password का ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इस पे आप क्लिक करेंगे सिंपली, यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर को इंटर करेंगे, पासवर्ड, और यहाँ पे रीसेट पासवर्ड पे सिंपली क्लिक करेंगे। रीसेट करने के बाद आपका जो पासवर्ड होता है ये वाला जो मैं आपको सिलेक्ट करके दिखा रहा हूँ, छोटी अक्षर में आपको टाइप करना है, ठीक है। ये पासवर्ड ही आपका पासवर्ड हो जाता है, ठीक है। रीसेट करने के बाद उसके बाद क्लोज करेंगे, वापस से आएंगे, अपना यूजर नेम में रजिस्ट्रेशन नंबर टाइप करेंगे, पासवर्ड टाइप करेंगे, कॉलेज सेलेक्ट करेंगे, कैप्चा टाइप करेंगे, लॉगिन पे सिंपली क्लिक करेंगे। आप लॉगिन पे क्लिक करते ही फ्रेंड आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आ जाता है। डैशबोर्ड यहाँ पे देखने के फ्रेंड मिल जाता है, कैंडिडेट का नाम, सारे डिटेल्स। अब यहाँ पे फ्रेंड फॉर्म फिलअप करने के लिए friend examination PG second semester fourth semester का, अगर फ्रेंड आप रेगुलर वाले कैंडिडेट है जिसका किसी भी तरह का बैक या प्रमोटेड नहीं लगा तो आपको सिंपली यहाँ पे रेगुलर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। लेकिन किसी कैंडिडेट का अगर या मान लीजिए फर्स्ट सेमेस्टर या सेकंड सेमेस्टर में, सॉरी सेकंड सेमेस्टर में बैक लगा है या फिर किसी का फोर्थ सेमेस्टर में बैक लगा है, तो वो कैंडिडेट यहाँ पे बैक रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर बैक पे क्लिक करेंगे, यहाँ से जितने भी बैच, कोर्स, ईयर्स आपको इस तरह से course, session, discipline, exam name, ये जो सारा चीज सिलेबस आपको देखने को मिलता है, तो यहाँ पे आपको सारा ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा।
आप जिस भी सेमेस्टर के कैंडिडेट हैं वो डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखेगा, सिंपली सिलेक्ट करेंगे सभी को और यहाँ पे टेम्पलेट्स पे क्लिक करेंगे। इसके बाद का जो फ्रेंड प्रोसेस होता है सभी का सेम होता है, जो मैं आपको यहाँ से बताने वाला हूँ। तो रेगुलर वाले कैंडिडेट रेगुलर पे क्लिक करेंगे सिंपली। यहाँ से आपको जो सिलेबस मिल रहा है, बैच मिल रहा है, इस तरह से आप सेशन आपको यहाँ से सिलेक्ट करते हुए जाना है। कोर्स सेलेक्ट करेंगे, डिसिप्लिन सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से ईयर्स आप जो कि देख सकते हैं टू एन डी आपका ऑप्शन आ रहा है। जो फोर्थ सेमेस्टर वाले कैंडिडेट रहेंगे तो फोर्थ सेमेस्टर आएगा और सेकंड सेमेस्टर का सेकंड सेमेस्टर। तो सिंपली सिर्फ यहाँ पे इतना क्लिक करना है, सेलेक्ट कर लेना है सभी को। उस, उसके बाद फ्रेंड आपको यहाँ पे टेम्पलेट्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। सिंपली टेम्पलेट पे फ्रेंड आप जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं आपका जो फीस लग रहा है वो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। जितना भी आपका फीस लग रहा है, लेट फाइन कुछ भी नहीं है अभी यहाँ पे। टोटल फीस नौ सौ रुपये यहाँ पे इस कैंडिडेट का चार्ज लगा। कैंडिडेट का कॉलेज नेम, रोल नंबर, सारा डिटेल्स यहाँ पे आ जाता है। फोटो और सिग्नेचर फ्रेंड आपका ऑलरेडी अपलोड रहता है, तो इसमें कोई किसी भी तरह का कोई चेंजेस नहीं करना है। उसके बाद फ्रेंड यहाँ पे देख सकते हैं जैसे रजिस्ट्रेशन नेम, कैंडिडेट का नाम, डिटेल्स, उसका गार्जियंस नेम, ये सब सारा चीज यहाँ पे ऑलरेडी रहता है। तो आपको फ्रेंड क्या डिटेल्स फिल करना है और क्या नहीं, तो आपको समझना है। जो डिटेल्स इसमें ऑलरेडी फिल है उसको कि, उसमें आपको किसी भी तरह का छेड़खानी कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। जो डिटेल्स आपको यहाँ पे इनबॉक्स दिख रहा है, जो खाली दिख रहा है, उसको यहाँ पे फिल करना है। जैसे में आपको डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, नेशनैलिटी फिल करना है, अपना यहाँ से धर्म बताना है, हिंदू मुस्लिम आप क्या आते हैं इस तरह से आप सेलेक्ट करेंगे। नेशनैलिटी आप इंडियन चूज करेंगे, डेट ऑफ बर्थ यहाँ से जो भी आता है इस तरह से अपना कैलेंडर ओपन होता है, लेफ्ट राइट करके आप देख सकते हैं यहाँ से साल वगैरह चेंज कर सकते हैं। जो भी आपका डेट साल मंथ आता है वो आप यहाँ पे इस तरह से चूज कर लेंगे। ठीक है, आप यहाँ से इस तरह से कैलेंडर में चूज कर लेंगे। उसके बाद नीचे आएंगे, उसके बाद फिर आपको यहाँ से अपना मीडियम बताना होता है, एग्जाम का लैंग्वेज आपको क्या रखना है तो वो आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, हिंदी या इंग्लिश। ठीक है, जो आपको रखना है चूज कर लेंगे। अपना यहाँ पे ईमेल आईडी को टाइप करेंगे, उसके बाद नीचे आएंगे। बस यहाँ पे फ्रेंड आपको इतना ही डिटेल्स फिलअप करना होता है, दो से तीन ही डिटेल्स, जैसे डेट ऑफ बर्थ, नेशनैलिटी और आपका धर्म बताना होता है और मीडियम बताना होता है। बस ये चार ऑप्शन आपको फिल करना है, ईमेल आईडी फिल करना है पांचवा। उसके बाद आपको सबसे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद फ्रेंड यहाँ पे देखेंगे आपका सब्जेक्ट डिटेल्स दिया गया था, इसमें भी फ्रेंड आपको किसी भी तरह का चेंजेस नहीं करना है, ऑलरेडी आपका फिलअप रहता है। सब्जेक्ट जितना भी फ्रेंड आपका सब्जेक्ट है ये सारा चीज फिलअप रहता है, तो इसमें फ्रेंड कोई टेंशन वाली बात नहीं, ना ही आपको किसी भी तरह का चेंजेस करना है। सिंपली नीचे आएंगे, यहाँ से प्रीवियस एग्जाम डिटेल्स में बताना है। जैसे आप अगर फोर्थ सेमेस्टर वाले कैंडिडेट अगर पीजी का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको पीजी थ्री का आपको इस तरह से यहाँ पे जो कि पीजी थ्री आर डी लिख देना है। ठीक है, अगर आप जो कि पीजी सेकेंड सेमेस्टर का फॉर्म भर रहे हैं तो यहाँ पे फ्रेंड आपको पीजी फर्स्ट सेमेस्टर आपको जो कि इस तरह से लिख देना है। तो इस तरह से लिख करके आपको यहाँ पे जो कि पीजी फर्स्ट सेकेंड या थर्ड सेमेस्टर आपका जब कंप्लीट हुआ है उसका यहाँ पे साल चूज करना है, रोल नंबर जो है वो बताएंगे। आपका पीजी वन में फ्रेंड कितना नंबर आया था वो बताएंगे। अगर आप पीजी फोर का फॉर्म भर रहे हैं तो आपको पीजी थ्री का बताना है। पीजी थ्री में आपका फ्रेंड कितना नंबर आया था वो आपको यहाँ पे फिल करके आपको सिंपली सेव पे क्लिक करना है। तो सारा डिटेल्स को अच्छे से फिलअप करना है, उसके बाद सेव पे क्लिक करेंगे आप। जैसे फ्रेंड आप सेव पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि आपसे कंफर्मेशन पूछा जाता है, तो आपको फ्रेंड सेव करने से पहले बार प्रीव्यू करके आपको सारा डिटेल्स को अच्छे से चेक कर लेना है, क्योंकि अगर कुछ भी डिटेल्स अगर आपका गलत हो जाता है तो फिर बाद में आपका सुधार नहीं होगा, आपको यूनिवर्सिटी जाना पड़ेगा सुधार के लिए। तो इसलिए आपको अच्छे से डिटेल्स को चेक कर लेना है, मिलाना है, उसके बाद ही आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। यहाँ पे सेव पे क्लिक करेंगे, फिर कंफर्मेशन पूछेगा, सेव बटन पे आप सिंपली क्लिक कर देंगे।
सेव करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं जो भी फ्रेंड आपका पेमेंट लग रहा है वो आपको यहाँ पे सामने दिखने के लिए मिल जाता है। सिंपली आपको यहाँ पे पे नाउ वाले बटन पे क्लिक कर देना है पेमेंट करने के लिए। कुछ इस तरह से फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे फ्रेंड पेमेंट का ऑप्शन आपके सामने खुल के जाता है, credit card, debit card, net banking या यूपीआई। तो जो भी फ्रेंड आपको बेटर लगता है अपने अकॉर्डिंग पेमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप नेट बैंकिंग यूज करते हैं तो उसमें आपका दो रुपये एक्स्ट्रा मतलब कि चार्ज कटेगा या ग्यारह रुपये एक्स्ट्रा चार्ज कटेगा। तो यूपीआई में भी दो रुपया कट रहा है आपका एक्स्ट्रा, देख सकते हैं। आपको सिंपली अपना यहाँ पे यूपीआई आईडी डालना है, नाम आ जाएगा, पे नाउ पे क्लिक करेंगे आप। पेमेंट अप्रूव करने के बाद यूपीआई आईडी डालने के बाद आपको फ्रेंड पेमेंट करने के बाद थोड़ा सा वेट करना, ये ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो जाएगा, किसी भी तरह का बैक या रिफ्रेश आपको नहीं करना है। अगर आप पेमेंट करते समय किसी भी तरह का अगर आप जो कि रिफ्रेश या बैक करते हैं तो आपका पेमेंट फंस सकता है और आपका जो कि अप्रूवल नहीं होगा। तो इसलिए आपको पेमेंट करते समय ध्यान में रखना है, आप जैसे पेमेंट को कटाएंगे आपको किसी भी तरह का बैक या रिफ्रेश नहीं करना है, ना ही किसी भी तरह का आपको इंटरनेट का इशू होने देना है। सभी चीज़ को परफेक्टली तरीके से दस सेकेंड के लिए आपको करना है, तो आपका ईजिली पेमेंट जो है कि देख सकते हैं इस तरह से आपका सक्सेस हो जाएगा। क्योंकि पेमेंट करते समय फ्रेंड जो होता है कि सर्वर में आपके अकाउंट से कटने के बाद, क्योंकि इसके कंपनी के अकाउंट में जाता है जो भी यूनिवर्सिटी का है, तो उसमें फ्रेंड जाने में थोड़ा सा दस सेकंड का डिले होता है, जिसके लिए आपको इंटरनेट कनेक्शन बहुत अच्छे से रखना है और आपको पेमेंट करते समय किसी भी तरह का बैक या रिफ्रेश नहीं करना है। पेमेंट आपका यहाँ पे सक्सेस हो गया और यहाँ से फ्रेंड प्रिंट एप्लीकेशन का ऑप्शन मिल गया, यहाँ से सिंपली आप एप्लीकेशन को डाउनलोड करके फ्रेंड रख सकते हैं। तो ये फ्रेंड कंप्लीट प्रोसेस है। जितनी friend candidate PG fourth semester और सेकंड सेमेस्टर का एग्जामिनेशन फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप लोग इस तरह से फॉर्म को भर सकते हैं। जो फ्रेंड अपडेट है, कुछ अपडेट मैं आपको बता दूं फ्रेंड, यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हैं जो कुछ अपडेट है, जैसे कि मान लीजिए बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट जो अभी पार्ट टू का हाल ही में एग्जाम हुआ था, पार्ट थ्री का एग्जाम हुआ था, तो उसमें फ्रेंड जो पार्ट टू वाले कैंडिडेट हैं जिसका अगर प्रैक्टिकल छूट गया है तो उसका फ्रेंड यहाँ पे एक डेट जारी किया गया है कि उनतीस जून को आप पूर्णिया महिला कॉलेज में जा करके आप अपना प्रैक्टिकल एग्जाम दे सकते हैं। जिस भी कैंडिडेट का फ्रेंड एग्जाम छूट गया था प्रैक्टिकल किसी भी कारणवश, तो वो लोग कैंडिडेट अपना उनतीस जून को जाकर के पूर्णिया महिला कॉलेज में आप जाकर के एग्जाम प्रैक्टिकल दे सकते हैं। तो ये फ्रेंड आप सभी के लिए कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, जो जिस भी सब्जेक्ट का छूटा है किसी भी कैंडिडेट का कोई दिक्कत नहीं, आप लोग जाकर के वहां पे अपना एग्जाम देंगे तो आपका जो है कि रिजल्ट पेंडिंग में नहीं होगा, क्योंकि प्रैक्टिकल छूट जाने के बाद आपका रिजल्ट पेंडिंग हो सकता है, आपका रिजल्ट भी नहीं बनेगा। और रही बात फ्रेंड मेरिट लिस्ट को लेकर के जो मैंने बताया था उसको भी मैं बता देता हूँ आपको। मेरिट लिस्ट जो है फ्रेंड जो अभी फिलहाल ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, लेकिन मेरिट लिस्ट को लेकर के चौबीस तारीख को जो है कि पुणे यूनिवर्सिटी में जो कि बैठक हुआ था, जिसके बाद जो है कि अभी फिलहाल कोई ऑफिशियली नोटिस जारी नहीं किया गया है, लेकिन उम्मीद है कि आप सभी का जो है कि सत्ताईस से अट्ठाईस के बीच में पूर्णिया यूनिवर्सिटी जो सेशन चौबीस और अट्ठाईस चल रहा है उन सभी के लिए जो है कि मेरिट लिस्ट अट्ठाईस से सत्ताईस तक में जारी कर दिया जाएगा। तो हालांकि हो सकता है कि आज शाम तक या कल तक आपको नोटिफिकेशन भी देखने के लिए मिल जाए और आपको अट्ठाईस जून तक आपका फर्स्ट मेरिट लिस्ट भी जारी कर दिया जाएगा। हालांकि जैसे फ्रेंड जारी होगा तो मैं आप सभी के लिए एक वीडियो बना के लेके आ जाऊंगा कैसे फ्रेंड आपको जो है कि लॉग इन करके अपना मेरिट लिस्ट को डाउनलोड करना है और किस तरह से आपका एडमिशन प्रोसेस होने वाला है, किस तरह से आप लोग अपना एडमिशन करवाएंगे कॉलेज में जाकर के, कहाँ आपका सेंटर पर है। ये सब जानकारी के लिए फ्रेंड आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रखना है, बेल आइकन को ऑन करके रखना है ताकि नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। उसके बाद फ्रेंड अब अगर आपने WhatsApp Channel पे फॉलो नहीं किया तो वहां पे भी जाकर के फॉलो कर सकते हैं ताकि जितने भी फ्रेंड ग्रुप अपडेट होता है वो सारी चीज़ आपको वहाँ पे टाइम टू टाइम मिलते रहे। तो ये सब फ्रेंड कुछ अपडेट है जो आप सभी को फ्रेंड जरूर समझना होगा, ध्यान में रखना होगा और सब्सक्राइब करके रखना होगा। तो आपको फ्रेंड वीडियो हमारा कैसा लगा कॉमेंट करके बताएं। चैनल को फ्रेंड जरूर प्लीज सब्सक्राइब करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। वीडियो देखने friend thank you so much. मिलते फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में।